हेलो दोस्तों, HINDI MIRROR पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम पॉलिटिकल का आपके लिए पेपर लेकर आए हैं और ये टॉपिक ऐसे हैं पेपर के कि आप सभी कंपटीशन में इनको देख सकते हैं और अधिकतर यूनिवर्सिटीज़ में यही वाला पेपर लगा हुआ है। चलिए देखते हैं किस तरह से आपके इस वाले पेपर के क्वेश्चंस बनते हैं। वैसे प्रॉपर ये जो पेपर है एस डी एस यू का है। एस डी एस यू के जो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं उनके लिए है ये पॉलिटिकल और पेपर का नाम है आपका representative of western political thinkers. इसमें आप एंशियंट एंड मिडिवल के बारे में पढ़ेंगे, पढ़ भी रहे होंगे। आपका सिलेबस जो है कंप्लीट हो चुका होगा। तो जो लास्ट ईयर आपका 1920 में पेपर आया था, सभी को मालूम है कि 20 और 21 में जो है आपके एमसीक्यू बेस पेपर आए थे, तो उसका तो पैटर्न अब इस बार नहीं आएगा क्योंकि इस बार आपका ढाई घंटे का पेपर होना है। पहले भी ढाई घंटे का होता था, लेकिन बस थोड़ा सा इतना चेंजिंग है कि इस बार आपका 100 का होगा, पहले आपका 80 नंबर का होता था क्योंकि उस वक्त सेमेस्टर चलता था और अब ईयरली चलता है। ये मैं बार-बार हर वीडियो में आपको समझाती हूँ कि जो आपका थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर था वो है सेकंड ईयर बन गया है। तो पहले मैं जो आपका थर्ड सेमेस्टर में पेपर आया था उसका मैं ले रही हूँ। चलिए देखते हैं जो आपके शॉर्ट क्वेश्चंस बने थे। आपको ये नहीं देखना कि 5 नंबर का था या 4 नंबर का था या 10 नंबर का था, आपको देखना है कि क्वेश्चंस आपके किस तरह से बने थे POLITICAL SCIENCE में। पहला क्वेश्चन बना था संविधानों के वर्गीकरण पर अरस्तु के विचार बताने थे, न्याय पर प्लेटो के विचार बताने थे, मिश्रित शासन व्यवस्था पर पोलीबियस के विचार बताने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बना था अरस्तु के राज्य संबंधी सिद्धांत पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी थी, दास प्रथा पर अरस्तु के विचार बताने थे। इसके बाद प्लेटो तथा अरस्तु के आदर्श राज्य की तुलना करनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन था सिसरो के कानून संबंधी विचार बताने थे, एक्विनास के कानूनी संबंधी विचार बताने थे। अब यहाँ देख लीजिए सारे क्वेश्चंस, कितने क्वेश्चन हैं यहाँ पर, 8 हैं। 8 क्वेश्चन सारे विचारों से ही संबंधित बने हैं क्योंकि यहाँ पर जो आपके पेपर का नाम है, पेपर का नाम ही थिंकर्स है, ठीक है। तो किस तरह के इनके विचार रहे हैं उसके बारे में आपको पढ़ना है। तो सार सबके विचार तैयार कर लीजिए, क्वेश्चंस आपका कहीं से भी बन सकता है। अब आते हैं नेक्स्ट सेक्शन पर। इसमें से 15 नंबर का क्वेश्चन बना था। देखते हैं लेंदी में किस तरह के क्वेश्चंस आपके बने थे। पहला क्वेश्चन इसमें बना था अरस्तु के आदर्श राज्य की अवधारणा का वर्णन करना था, पत्नी और संपत्ति के साम्यवाद पर प्लेटो के विचार की विवेचना करनी थी। इसके बाद राज्य की प्रकृति और कार्य तथा राज्य और चर्च के संबंध पर एक्विनास के विचारों की समीक्षा करनी थी। क्रांति पर अरस्तु के विचारों का विवेचन करना था। फिर इसके बाद संत ऑगस्टाइन के सर्वोत्तम राजनीति विचार वह हैं जो दो नगरों के सिद्धांत के चारों ओर केंद्रित हैं। इस कथन की आपको व्याख्या करनी थी। इस कथन के आधार पर सब कुछ आपको क्लियर करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिसरो के राजनीतिक विचार बताइए। वहाँ पर आपने विचार पढ़े, यहाँ भी इनके विचार हैं। अब यहाँ पर जो सिसरो के इन्होंने विचार लिए हैं, कानूनी संबंधी विचार लिए हैं, और यहाँ पर जो सिसरो के इन्होंने विचार लिए हैं, राजनीतिक संबंधी लिए हैं, ठीक है। दास प्रथा पर अरस्तु के विचारों का आलोचनात्मक विवरण देना है। प्लेटो की शिक्षा सिद्धांत का आलोचनात्मक परीक्षण करना था। उसके बाद आपके आते हैं हम सेकंड पेपर पर। वह पेपर था आपका फर्स्ट पेपर, अब ये है आपका सेकंड पेपर। सेकंड पेपर का नाम है आपका Indian government and politic politics, ठीक है। और ये सेकंड पेपर है, ये पेपर भी आपका उन्नीस बीस का, ये दोनों पेपर मैं एक साथ लेकर आई हूँ क्योंकि आपके पेपर जो हैं फर्स्ट सेकंड दोनों एक साथ आ जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा है, जिससे आप एक ही साल के पेपर दोनों एक साथ देख सकें। फिर हम इसके बाद आपके ट्वेंटी के लेकर आएंगे, जिससे आपके दोनों पेपर का आपको डिफरेंस ही पता चल जाए कि किस तरह के क्वेश्चंस आपके बने हैं। अब देखते हैं इसे पहला प्रश्न क्या बना था। शॉर्ट में संघ शासन के अनिवार्य लक्षण बताने थे, धर्म निरपेक्षता का अर्थ लिखना था, क्या क्षेत्रवाद ने भारत के राजनीतिक विकास में योगदान दिया है, इसको आपको क्लियर करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एकीकरण के मार्ग में बाधाओं का वर्णन कीजिए। क्या बाधाएं आती हैं जब हम राष्ट्रीय एकीकरण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारतीय निर्वाचन प्रणाली के दोष बताने थे, बहुदलीय व्यवस्था के गुण दोषों का वर्णन करना था। यहाँ पर भारतीय निर्वाचन प्रणाली के सिर्फ दोष पूछे गए हैं और यहाँ पर बहुदलीय व्यवस्था के गुण भी पूछे हैं और दोष भी पूछे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारत के किन्हीं चार क्षेत्रीय दलों का वर्णन करना था, कि भी कोई भी क्षेत्रीय दल है उनका आपको वर्णन करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यायिक पुनरावलोकन से आप क्या समझते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसको आगे भी इन फ्यूचर भी कंपटीशन बेस पर भी आप प्रश्न तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंदी में देखते हैं, भारत की संघीय व्यवस्था में केंद्रवाद तथा एकरूपता के लक्षणों का वर्णन करना था। केंद्र व राज्य के मध्य विधायी व प्रशासकीय संबंधों का वर्णन करना था, केंद्र व राज्य के बीच, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बना था, राष्ट्र निर्माण का अर्थ लिखिए तथा उसके अनिवार्य तत्वों का उल्लेख करना था। भारत के निर्वाचन आयोग के संगठन कार्य एवं शक्तियों का वर्णन करना था। इसके बाद है राजनीतिक दल का अर्थ बताइए तथा दलों के कार्य बताइए, उनके कार्यों का विवेचन कीजिए। फिर इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन बना था, भारत के प्रमुख राष्ट्रीय दलों का वर्णन कीजिए, सर्वोच्च न्यायालय के गठन व क्षेत्राधिकार का वर्णन कीजिए, न्यायिक सक्रियता पर प्रकाश डालते हुए सर्वोच्च न्यायालय के उल्लेखनीय कार्यों का वर्णन करना था। इस प्रकार से आपके ये सेकंड पेपर भी खत्म होता है।
तो अब आप देख लीजिए दोनों पेपर के क्वेश्चंस आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए और जो आपने तैयारी की है अभी तक, अब सभी मुझे लगता है सभी कॉलेज में या यूनिवर्सिटी से आप पढ़ रहे हैं जहाँ से भी, तो कोर्स मोस्टली सभी का कंप्लीट हो चुका होगा, चाहे वह फर्स्ट पेपर है चाहे वह सेकंड पेपर है। और बीए में आपके जो तीनों सब्जेक्ट हैं सभी में सिलेबस कंप्लीट हो चुका होगा। अगर आपको लगता है कि आपके सिलेबस में कुछ टॉपिक ऐसे हैं कि क्लियर नहीं हुए हैं तो हमें यूट्यूब के जो डिस्क्रिप्शन है, कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। डिस्क्रिप्शन में जब आपको मैं लिंक दूँगी तो आप उसको भी चेक करते रहना टाइम टू टाइम। जब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हैं, क्वेरी करते हैं तो आपकी क्वेरी कंप्लीट की जाती है। और ये क्वेरी काफ़ी टाइम से आ रही थी कि मैडम पॉलिटिकल का पेपर लेकर आइए सेकंड ईयर का, और सुबह में मैं आपका इको का अपलोड करूँगी, तो बने रहिए HINDI MIRROR के साथ। ऐसे ही अपना प्यार और साथ बनाकर रखिए, ऐसे ही जुड़े रहेंगे तो क्या होगा, आपका इन फ्यूचर बहुत अच्छे से तैयारी होगी। लास्ट टाइम भी मैंने जो आपके पेपर हुए थे सेकंड ईयर के, मतलब जब आप स्टूडेंट सेकंड ईयर में हैं, फर्स्ट ईयर में जब आपके पेपर हुए थे तो मैंने आपकी चार सब्जेक्ट की, चार पांच सब्जेक्ट की तैयारी कराई थी। तो आप सारे ही सब्जेक्ट, मैंने चार सब्जेक्ट आपको बताए हुए हैं, जिस टॉपिक की आप जो है क्वेरी सेंड करेंगे मैं ज़रूर उसके नोट्स आपको तैयार करके दूंगी। जो सब्जेक्ट मेरा हिंदी है वो भी मैं आपको, तो मैं टाइम टू टाइम डालती रहती हूँ नोट्स, और भी मैं अपलोड करूँगी, तो आप देखते रहना। साथ में अगर HINDI MIRROR से आज आपने पहली बार आए हैं HINDI MIRROR पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, जिससे नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहें। और HINDI MIRROR सिर्फ एक ही परिपाटी से नहीं बंधा हुआ है, HINDI MIRROR पर बहुत चीज़ें आपको अपलोड की जाती हैं। आपकी बी ए एम ए से संबंधित चार चार जो सब्जेक्ट है उनसे संबंधित जानकारी दी जाती है। साथ में जो है आपकी वैकेंसी जितनी निकलती हैं उसके बारे में भी बताया जाता है, और समय-समय पर आपके एग्जामिनेशन से संबंधित, फॉर्म से संबंधित सभी जानकारी आपको दी जाती है। पसंद आता है चैनल तो एक लाइक तो बनता है, छोटा सा कर दीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा उन स्टूडेंट के लिए जिनके पास POLITICAL SCIENCE है। हो सकता है यही पेपर एच एन बी में हो, यही पेपर उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी में हो और यही पेपर और अदर यूनिवर्सिटी में हो, तो क्या होगा, सबको पता चल जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस इस वाले पेपर से बनते हैं। तो शेयर कीजिए, केयर कीजिए और HINDI MIRROR के साथ अपना प्यार और साथ ऐसे ही बना के रखिए। शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप शेयर करते हैं तो आप किसी की केयर करते हैं। और कमेंट करके अपनी क्वेरी ज़रूर सेंड कीजिए, पूरी की जाएगी, बिल्कुल की जाएगी भाई। चलिए बने रहिए HINDI MIRROR के साथ और अपना प्यार और साथ ऐसे ही बनाकर रखिए।